बिहार की राजनीति में कुछ बड़ा खेला होने वाला है। जहां एक तरफ महागठबंधन वाली सरकार में अब लोगों को दरार साफ दिखने लगी है, तो वहीं CM Nitish Kumar के नेता सीएम पर ही हमला बोल रहे हैं और लगातार सवाल कर रहे हैं कि नीतीश जी बताएं कि RJD और JDU में क्या डील हुई थी। वहीं RJD के भी कई नेता Nitish Kumar के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। समय समय पर RJD के कई नेता Nitish Kumar पर सीएम की कुर्सी खाली कर तेजस्वी को सौंपने का भी दबाव बना रहे हैं। वहीं BJP ने भी Nitish Kumar के लिए दरवाजे बंद कर दिए हैं। BJP ने साफ साफ कह दिया है कि वो अब Nitish Kumar के साथ कभी गठबंधन नहीं करेगी। मतलब अब आप ये समझिए कि CM Nitish Kumar की हालात वही हो गई है कि ना वो अब घर के रहे हैं और ना ही घाट के। हालांकि BJP ने अब Nitish Kumar के खिलाफ जबरदस्त घेराबंदी की है। लोकसभा चुनाव से पहले BJP Nitish Kumar की क्षतिपूर्ति में जुट गई है। नीतीश के विकल्प के रूप में BJP अब न केवल राज्य में जातीय समीकरण साध रही है, बल्कि Nitish Kumar को किस तरह कमजोर किया जाए, इस मोर्चे पर भी BJP जोर शोर से काम कर रही है। सबसे पहले Nitish Kumar के बेहद करीबी रहे आर सी पी सिंह को उनसे दूर किया गया। इसके बाद अब BJP की ओर से Upendra Kushwaha का इस्तेमाल कर Nitish Kumar के कोर वोट बैंक अति पिछड़ा वर्ग में सेंधमारी करने की कोशिश की जा रही है। वहीं दलित वोट बैंक को साधने के लिए Chirag Paswan पहले ही BJP को अपना समर्थन देने का ऐलान कर चुके हैं। इसके अलावा चर्चा ये भी है कि BJP पूर्व मुख्यमंत्री Jitanram Manjhi और मुकेश सहनी को भी अपने पाले में करने की जुगत में जुट गई है। इन नेताओं को एक साथ लाकर भगवा दल Nitish Kumar की पार्टी के वोट बैंक में सेंधमारी करने की कोशिश में है। आर सी पी सिंह न सिर्फ Nitish Kumar के करीबी नेता रहे हैं, बल्कि वे Nitish Kumar की ही जाति यानी कुर्मी जाति से आते हैं। इतना ही नहीं, वे उनके गृह जिले नालंदा से भी आते हैं। ऐसे में आर सी पी सिंह के माध्यम से BJP Nitish Kumar को उनके घर में ही घेरने की कोशिश कर रही है। आर सी पी सिंह के बाद अब BJP ने Upendra Kushwaha को साथ लाने की कवायद शुरू कर दी है। वहीं उन्हें किस तरह समायोजित किया जाए, इस पर भी मंथन शुरू हो गया है। राज्य भर में Kushwaha समाज की कुल आबादी लगभग दस प्रतिशत है। ऐसे में Upendra Kushwaha के BJP के साथ आने से BJP को कुछ परसेंट वोटों का फायदा जरूर होगा। आर सी पी सिंह और Upendra Kushwaha के बहाने जहां BJP अति पिछड़े वोटों में बैटिंग करने की तैयारी कर रही है, वहीं दलित वोट वर्ग के लिए Chirag Paswan को तैयार किया जा रहा है। Chirag Paswan कह चुके हैं कि उनकी BJP से बात चल रही है। अब BJP बिहार में Nitish Kumar के बिना ही सियासी जमीन तैयार करने में जुट गई है। इसको लेकर BJP के कई बड़े नेता लगातार बिहार का दौरा कर रहे हैं और उनमें गृह मंत्री Amit Shah भी शामिल हैं।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।